हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि हम माध्य कैसे निकालें, माध्यक कैसे निकालें, बहुलक और परिसर हम कैसे ज्ञात करें। सभी एग्जाम्स में ये प्रश्न पूछा जाता है और इम्पोर्टेंट प्रश्न है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे माध्य। माध्य निकालने के लिए माध्य निकालने का सबसे पहले हम लिखेंगे सूत्र। माध्य निकालने का हम क्या लिखेंगे? सूत्र। और माध्य निकालने का जो सूत्र होता है वो होता है आंकड़ों का योग बटा आंकड़ों की संख्या। अब सबसे पहले हम जितने भी हमारे पास डाटा दे रखा है उनको टोटल करेंगे तो दो प्लस तीन प्लस सात प्लस आठ प्लस चार और बटा में हमको लेना जितनी भी संख्या है, तो कितनी संख्या? एक दो तीन चार पाँच संख्या है। अब इनका टोटल हम करेंगे तो हमारे पास आएगा, टोटल होगा इसका, टोटल जो है इसका वो है चौबीस। कितना है? चौबीस। दो और तीन पाँच, पाँच और सात बारह, बारह आठ बीस, बीस और चार चौबीस। और चौबीस में हमें देना है पाँच का भाग। चौबीस में यदि हम पाँच का भाग देंगे तो हमारे पास आएगा चार पॉइंट आठ। कितना आएगा? चार पॉइंट आठ। तो इसका जो माध्य हुआ वो क्या हुआ? चार पॉइंट आठ। माध्य क्या हुआ इसका? चार पॉइंट आठ। नेक्स्ट अब हम निकालेंगे माध्यक। और माध्यक निकालने के लिए सबसे पहले हम संख्या काउंट करेंगे। जितनी भी संख्या दे रखी है उनको आरोही क्रम में लिखना है। किसमें लिखना है? आरोही क्रम में। और आरोही क्रम का मतलब होता है छोटे से बड़ा। सबसे पहले जीरो, एक, दो, पाँच और सात। अब हमें क्या करना है? हमें लेना है एन प्लस वन बटा दो। एन का मतलब होता है जितनी हमारे पास संख्या है, एक दो तीन चार पाँच संख्या है, तो पाँच प्लस एक बटा दो हमको लेना है। पाँच में एक हम जोड़ेंगे तो छः आएगा और छः का में दो का भाग देंगे तो कितना आएगा? तीन। कितना आया? तीन। छः में हम पाँच में एक जोड़ा तो कितना आया? छः। और छः में हमने दो का भाग दिया तो आया हमारे पास तीन। और तीसरा पद जो है वो हमको लेना है। तीसरा पद कौन सा है हमारा? एक दो तीन। तीन नंबर पे कौन सा है? दो है। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा? दो। नेक्स्ट अब हम निकालेंगे बहुलक। और बहुलक निकालने के लिए हमको देखना है कि कौन सी संख्या ज्यादा बार आई है। तो सबसे पहले एक, एक बार आया है, दो भी कितनी बार है? एक बार है, तीन जो है एक और दो बार है, चार एक बार है, पांच एक बार है। सबसे ज्यादा बार कौन सी संख्या आई है? तीन आई है। तो इसका जो बहुलक होगा, इसका जो आंसर है वो कितना है? तीन। आंसर कितना हो गया इसका? तीन। नेक्स्ट लेते हैं हम परिसर। और परिसर निकालने का जो सूत्र होता है वो होता है परिसर इज इक्वल टू सबसे बड़ी संख्या, सबसे बड़ी में से सबसे छोटी माइनस करना है, सबसे छोटी संख्या। सबसे बड़ी कौन सी है इसमें से? सात है। और सबसे छोटी कौन सी है? एक। तो सात माइनस एक बराबर कितना आ गया? छह। कितना हो गया इसका आंसर? कितना है? छह।